अस्सलाम वालेकुम जी, सब कैसे हैं? उम्मीद है कि सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। तो ये मैं आपको प्रीवियस व्लॉग थोड़ा सा दिखा रही हूँ कि ये जो मैंने सारी शॉपिंग की हुई थी ना, तो जी इनको मैंने समेटना भी है और ये डिवाइडर जो मैं लेके आई हूँ इनको भी मैंने सेट कर लिया। मैं इंशाल्लाह आपसे लास्ट पे शेयर करूँगी, मैं आपको दिखाती हूँ। तो थोड़ी सी जो मैंने थ्री टाइम्स शॉपिंग की थी ना, तो वो जो है ना वो भी रहती थी, मैंने कहा मैं आपको दिखाऊँ। ये बड़े क्यूट क्यूट से कंटेनर है, छोटे छोटे से। तो ये जो है ना ये भी आप डिवाइडर कह सकते हैं, छोटे छोटे से बॉक्स हैं, ठीक है। तो इसमें मैं जिमल के लिए भी लेके आई हूँ। ये मल्टी चीज़ों के लिए यूज़ हो सकता है, जैसे कि इस्माइल छोटा सा है तो उसके लिए मैं सेरेलैक लेके जा सकती हूँ, दूध पाउडर जो होता है ना, पाउडर मिल्क होता है, वो मैं लेके जा सकती हूँ। ये ट्रैवल के लिए बहुत अच्छा स्टोरेज बॉक्स है, तो आप इसमें कुछ भी रख सकते हैं। वैसे तो मैं जिमल का सोच के लेके आई हूँ कि जिमल की चीज़ें जैसे पोनिया, पेन्स और मतलब मैंने सफ़र में जाना होता ना तो फिर मुझे काफ़ी कुछ उठाना पड़ता है, पूरा बैग तैयार करना पड़ता है अम्मी के घर जाने के लिए। तो अब मुझे पूरा बैग नहीं तैयार करना पड़ेगा, ये छोटे छोटे से कंटेनर हैं, जगह भी थोड़ी कम लेंगे बैग में और ईजिली आ भी जाएंगे। फिर ये जिमल के यूनिफॉर्म है, इंशाअल्लाह दो से तीन दिन तक जिमल के स्कूल स्टार्ट हो जाने हैं। तो जिमल की माशाल्लाह से तैयारी श्यारी फुल हो गई है। ये ये सारी जिमल की शॉपिंग है जो कि मैंने उसके स्कूल के लिए की थी। ये पिन्स वगैरह भी सारी जो है ना उसकी मैं ले आई हूँ। कैचर मैं तीन चार किस्म के ले आई हूँ कि पता नहीं अब कौन से यूज़ होंगे, ठीक है, क्योंकि पहले तो फाइव जा रहा था स्कूल में, तो अभी कोई मेरी बेबी गर्ल नहीं थी गई, तो जिमल ही जाएगी, तो मुझे समझ लगेगी, मुझे पता चलेगा कि क्या यूज़ होगा क्या नहीं होगा। तो जी ये मैंने कुछ चीज़ें जो है ना मिनीसो से ली थी। ये है बॉक्स, मेकअप बॉक्स है, ठीक है। तो ये भी ट्रैवल के लिए मुझे इतनी आसानी हो गई है ना, आराम से इसमें चीज़ें रखें और आप ट्रैवल पे लेके जा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने जिमल की हेल्प ली, मैंने जिमल को बोला कि बेटा इसको खोल के दिखाओ। एक उन्होंने शॉपर इसमें रखा हुआ था, तो ये मुझे इतना मतलब खुला भी है, आराम से इसमें चीज़ें आ सकती हैं। जो मेरा ट्रैवल बॉक्स है ना वो आराम से बन सकता है, इसमें ईज़िली चीज़ें आ सकती है। तो आप ज़रूर इसको परचेज़ करें। इस्माइल यहाँ पे अपने न्यू शूज़ लेके बैठा हुआ था, इसको मतलब माशाल्लाह माशाल्लाह बस ये बोलता नहीं है, कोशिश पूरी करता है, चीखें बहुत मारता है, तो हर चीज़ को देखता है कि मेरी है, मैं इसको पहनूँ। तो यहाँ पे जो मेरे ड्रेसेस थे मैंने कहा मैं आपसे वो शेयर करती हूँ। ईद वाले ड्रेस जो हैं वो तो मेरे टेलर के पास चले गए हैं। तो ये देखें, ये मैंने टू पीस एक लिया घर पहनने के लिए ना, मुझसे इतने इतने बड़े दुपट्टे नहीं लिए जाते, मैं स्टॉलर ज़्यादा वेयर करना पसंद कर, लेकिन इसके साथ दुपट्टा कमीज़ थी टू पीस में ज़्यादा, जिसके साथ शलवार कमीज़ हो ना तो मैं वो ज़्यादा प्रेफर करती हूँ अपने लिए, मुझे अच्छा लगता है। लेकिन ये भी अच्छा है, शलवार मैच आराम से हो जाती है, दुपट्टा जो है ना नई लोग जिन जिनको मैच करना आता या वो मैचिंग नहीं पसंद करते तो फिर उनके लिए जो है ना वो दुपट्टा और कमीज़ ठीक रहती है। तो ये वाला भी मैंने स्टिच अब मैंने करना दे दिया है, व्लॉग तो मैंने बना लिया था पहले ही, तो अब मैं वॉइस ओवर कर रही हूँ इस पर। तो ये जो है ना ये मेरा थ्री पीस ड्रेस है, इसको मैंने अभी नहीं स्टिच करवाया क्योंकि ऑलरेडी माशाल्लाह से तीन चार स्टिच होने चले गए हैं, दर्जन के पास टाइम भी बहुत ज़्यादा नहीं था, तो फिर मैंने कहा ये बाद में स्टिच करा लेंगे। ये भी जो ड्रेस है ना ये मुझे बहुत पसंद आया था, बहुत ही एक डिसेंट सी इसकी जो है ना लुक आती है ड्रेस की, बहुत ठंडा ठंडा सा कलर है, मैं ये कहना चाह रही हूँ, गर्मियों के लिहाज से बेस्ट है। तो ये शलवार थी और कमीज़ मैं आपको थोड़ी सी दिखाती हूँ। कमीज़ की जो फ्रंट लुक है ना सारी, वो डिज़ाइन सारा ये देखिए कढ़ाई का हुआ है और बहुत ही प्यारा ड्रेस है ये। तो जी शॉपिंग हो गई थी कंप्लीट। अब चलते हैं किचन में। तो किचन का जो काम है ना वो स्टार्ट हो गया, अफ्तारी का टाइम हो रहा था तो मैंने फटाफट से फ्राइज़ काटी। फ्राइज़ में मैंने सूखा धनिया, नमक, लाल मिर्च, गरम मसाला, ठीक है। आपने सूखा धनिया जो है ना वो हल्का सा कूट लेना है, दरदरा सा। अगर फुल भी डालना चाहते हैं तो नो प्रॉब्लम। तो इसमें मैंने एक अंडा मिक्स कर दिया, ठीक है। आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है, इसकी मिक्सिंग बहुत ज़रूरी है ताकि ये अच्छे से जो फ्राइज़ है ना उनके ऊपर कोट हो जाए। तो मैंने अच्छे से इसको डाल लिया है। इंग्रेडिएंट्स मैंने आपको बता दिए हैं, बहुत सिंपल से डालने हैं, ठीक है। मैं रिपीट कर देती हूँ, नमक, लाल मिर्च, हल्दी नहीं डालनी, ठीक है। हाँ, नमक, लाल मिर्च, कुटी लाल मिर्च और गरम मसाला, ठीक है। ये इनफ है मसाले इसमें। उसके बाद आपने क्या करना है, कॉर्नफ्लावर ऐड करना है ताकि ये अच्छे से अंडा और कॉर्नफ्लावर आपस में मिक्स हो जाए और कोटिंग जो है ना ऊपर अच्छे से हो जाए। आपने इसको अच्छे से मिक्स करना है। लास्ट पे आपने एक डालना है चावल का आटा। अगर तो हो तो वेल एंड गुड, नहीं है तो नो प्रॉब्लम, आप नहीं डालिए, उसको स्किप कर दें। लेकिन मैंने डाला था क्योंकि मेरे पास अवेलेबल था, क्योंकि उसके साथ इतना क्रंची टेस्ट आएगा ना। ये आलू जो है ना, ये हमारी फ्राइज़ जो है ना, ये अंदर से इतनी सॉफ्ट होगी और ऊपर से उतनी ही क्रंची होगी। तो एग को आपने अपने माइंड में रखना है कि अंडा भी इसके अंदर मौजूद है, वो नीचे बैठ जाता है। तो आपने कोशिश करनी है कि अंडे को अच्छी तरह से इसके ऊपर कोट कर लिया जाए, ठीक है। अब हमने डालने के बाद इसको छोड़ देना है, फ़ौरन इसके अंदर चमचे नहीं हिलाए जाने, ठीक है। थोड़ा सा उसको टाइम देना है कि वो अच्छे से फ्राई हो जाए। तो दो से तीन मिनट के बाद आप जो है ना इसको हिलाएं हल्के हाथों से, और जो लास्ट बैच होगा ना वो जिसके भी हाथ आएगा ना उसको मज़ा आ जाएगा, क्योंकि अंडे, एक तो अंडा पक जाएगा और उसकी कोटिंग बहुत अच्छी होगी, ठीक है। तो ये अंडा तो आपको पता है ऐसा ही होता है, इसको मिक्स अच्छे से किया जाए तो ये फ्राइज़ के ऊपर कोट हो जाएगा अच्छे से। तो अब चलते हैं जी राइस की तरफ। राइस मैंने हज़ारों मरतबा अपनी वीडियोस में बताया है मैं किस तरह से बनाती हूँ। सिंपल सा तरीका है, मीडियम साइज़ के दो प्याज लिए हैं, उनको ब्राउन कर लिया है, उसमें जिंजर गार्लिक पेस्ट ऐड कर दिया है, दो मिनट के लिए उसको भून लिया है, टमाटर सब्ज़ मिर्चों का पेस्ट ऐड किया, उसमें मैंने साथ ही चिकन ऐड कर दिया, नमक, लाल मिर्च, हल्दी नहीं मैं डालती, गरम मसाला ठीक है डाल देती हूँ, और इसको अच्छे से मैं पका लेती हूँ। दस मिनट मैंने चिकन को अच्छे से पकने दिया। फिर जितने हमारे चावल थे उस हिसाब से मैंने इसमें ऐड कर दिए पानी को और फिर चावल डाल दिए। और क्या कमाल के चावल बने थे। हमारे घर इफ्तार, इफ्तारी के लिए ना जो वीक में एक से दो बार ज़रूर राइस बनते हैं, ठीक है। उम्मीद है जी आज की वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी, कुछ ना कुछ आपने ज़रूर सीखा होगा। तो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो उसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।